एक कहानी सुनाता हूँ। एक लड़का था, बहुत ही प्यारा सा। अचानक से वो हॉस्पिटलाइज्ड हो गया और इसी दौरान उसकी health insurance policy lapse कर गई। शिट, अब क्या होगा? <laughs> तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं राज पटेल स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Shreeji Insure पर। और आज हम बात करेंगे कि क्या हो अगर आपकी health insurance policy lapse कर जाए जब आप हॉस्पिटलाइज्ड हो। तो यार देखो, health insurance policy medical coverage पाने के लिए खरीदी जाती है। तो मेडिकल इमरजेंसी में अगर कवरेज ना मिले तो इस पॉलिसी को खरीदने का क्या फायदा? क्या होगा अगर आप अपनी किसी बीमारी के इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती हैं और उस दौरान आपकी पॉलिसी लैप्स हो जाती है, क्या आपको कवरेज मिलेगा? तो वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है। तो वीडियो को अंत तक देखना मेरे भाई। तो अगर आपकी health insurance policy हॉस्पिटल में भर्ती होने के दौरान समाप्त हो जाती है तो ये सोचकर घबराने की जरूरत नहीं है कि आपको कवरेज नहीं मिल सकता। बिल्कुल कवरेज मिलेगा यार। मेडिकल इमरजेंसी की स्थिति को कवर करने के लिए पॉलिसी समाप्त होने के बाद भी insurance कंपनियों के पास प्रक्रिया होती है। तो अब हम बताते हैं कि हॉस्पिटल में भर्ती होने के दौरान अगर आपकी पॉलिसी लैप्स हो जाती है तो आपको क्या करना चाहिए। तो देखो यार, ये दो कंडीशंस पर निर्भर करता है। पहले मामले में अगर health insurance policy की ड्यूरेशन खत्म होने से ठीक पहले आपको हॉस्पिटल में भर्ती कराया जाता है तो तुरंत अपनी insurance कंपनी को अपनी स्थिति के बारे में सूचित करें। जैसा कि आपको पॉलिसी की टर्म खत्म होने से पहले हॉस्पिटल में भर्ती कराया जाता है, इसलिए कंपनी आपके इलाज का पूरा खर्चा बियर करेगी। दूसरे मामले में आपकी पॉलिसी समाप्त हो गई है, लेकिन पॉलिसी की ग्रेस पीरियड के दौरान आप हॉस्पिटल में भर्ती हैं। यहाँ बता दूं कि ज्यादातर insurance कंपनियां पॉलिसी टर्म समाप्त होने की तारीख से तीस से पैंतालीस दिनों की ग्रेस पीरियड प्रदान करती है, यानी कुछ दिनों की छूट। इसीलिए अगर आपकी पॉलिसी एक्सपायर होने से पहले रिन्यू नहीं की जाती है तो आप इस ग्रेस पीरियड में आसानी से रिन्यू कर सकते हैं और आप बिना किसी रुकावट के अपनी पॉलिसी के कवरेज को बढ़ा सकते हैं। तो अगर आप इस ग्रेस पीरियड के दौरान हॉस्पिटल में भर्ती हुए हैं तो कंपनी को इसके बारे में सूचित करें। कंपनी आपको MedicalCoverage देगी। insurance कंपनी पॉलिसी के टर्म्स एंड कंडीशंस के अनुसार कवरेज प्रदान करती है। तो आपने देखा कि insurance कंपनियां पॉलिसी समाप्त होने के बाद भी MedicalCoverage प्रदान करती हैं। अगर आपकी पॉलिसी हॉस्पिटल में भर्ती होने के दौरान समाप्त हो जाती है तो आप हॉस्पिटल से ही अपने परिवार के किसी सदस्य की मदद से अपनी health insurance policy को ऑनलाइन रिन्यू कर सकते हैं। पॉलिसी रिन्यूअल के बाद पॉलिसी के तहत मिलने वाली कवरेज का लाभ उठा सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और insurance से जुड़ी ऐसी जानकारी और टिप्स पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं हमारी वीडियो कभी भी मिस ना करने के लिए। मैं फिर मिलूंगा आपसे किसी और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much.